लोकसभा चुनाव से पहले Nitish Tejashwi की जोड़ी ने भाजपा की मुश्किलें बढ़ा दी है। बात Chirag पासवान, मुकेश Sahani या Owaisi की कर ली जाए तो इनकी भी भूमिका 24 की लोकसभा चुनाव में निर्णायक होगी। दरअसल बता दें कि लोकसभा चुनाव में अब एक साल का वक्त ही बचा है और Bihar में राजनीतिक दलों ने इसकी तैयारी भी शुरू कर दी है। मुख्यमंत्री nitish kumar के एनडीए छोड़कर महागठबंधन में आने के बाद सूबे की राजनीतिक समीकरण बदल गए। सात पार्टियों वाले महागठबंधन के सामने लड़ना बीजेपी के लिए बड़ा चैलेंज साबित हो सकता है। 2024 के आम चुनाव में कमोबेश 2014 वाली परिस्थिति बनती नजर आ रही है। उस वक्त जेडीयू, आरजेडी, कांग्रेस जैसे तमाम जो दल थे वो एकजुट होकर बीजेपी के खिलाफ चुनाव लड़ी थी। वहीं बीजेपी के पास लोजपा दोनों गुट और उपेंद्र कुशवाहा की रालोसपा का समर्थन मिलने की उम्मीद है। नौ साल पहले हुए चुनाव में लोजपा और उपेंद्र कुशवाहा की पार्टी जो उस वक्त रालोसपा हुआ करती थी, एनडीए में थी। इस समीकरण से महागठबंधन उत्साहित है, लेकिन एनडीए की खेमे में थोड़ी बेचैनी जरूर नजर आ रही है। यही वजह है कि बीजेपी Nitish Tejashwi की जोड़ी को कमजोर करने के लिए हर कदम प्रयास भी कर रही है। आगामी लोकसभा चुनाव की बात करें तो मौजूदा समीकरण के हिसाब से जेडीयू, आरजेडी, कांग्रेस, हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा और तीनों वाम दल साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे। Bihar में लोकसभा की 40 सीटें हैं। अगर बात बनी तो सात दल मिलकर इन पर चुनाव लड़ेंगे। अधिकतर सीटों पर बीजेपी का महागठबंधन से मुकाबला देखने को मिल सकता है। वहीं कुछ एक सीटों पर बीजेपी अपने सहयोगी दल जैसे रालोसपा और लोजपा को लड़ा सकती है। अगर 2024 के चुनाव तक महागठबंधन एकजुट रहा तो मुकाबला वन अगेंस्ट वन का रहेगा, यानी कि एक सीट पर महागठबंधन शामिल सिर्फ एक दल एनडीए उम्मीदवार के खिलाफ चुनाव लड़ेगा और बाकी सभी दल उसके समर्थन करेंगे। इससे महागठबंधन के सभी पार्टियों में वोट बैंक का फायदा एक उम्मीद जो है वो मिलेगा। वहीं बीजेपी एनडीए की स्ट्राइक रेट बेहतर हो इसको लेकर हर संभव प्रयास भी करेगी। देखिए, शुरुआती दौर में हमने कहा कि 2014 वाली परिस्थिति बन रही है। अगले साल होने वाले आम चुनाव में Bihar के अंदर 2014 वाली परिस्थिति बनती नजर इसलिए आ रही है क्योंकि लोकसभा चुनाव 2014 के रिजल्ट पर नजर डालेंगे, भले ही एनडीए 31 सीटों पर जीत हासिल की हो, मगर वोट शेयर के मामले में महागठबंधन की पार्टियां बीजेपी और उनके सहयोगियों पर भारी पड़ गई थी। इसमें महागठबंधन के नेताओं का जोश हाई है। 2014 में बीजेपी ने लोजपा और रालोसपा का साथ मिलकर चुनाव लड़ा था। उस वक्त बीजेपी को उनतीस दशमलव चालीस फीसदी, लोजपा को छह दशमलव चालीस फीसदी और रालोसपा को तीन प्रतिशत वोट हासिल हुए थे। यानी कि तीनों पार्टियों की वोट प्रतिशत को एक जगह कर ले तो टोटल उनचालीस प्रतिशत वोट जो है एनडीए को मिले थे। वही लोजपा का एक गुट रालोजपा एनडीए में है, वही Chirag पासवान के नेतृत्व वाला दूसरा गुट बीजेपी के साथ नहीं है। हालांकि उनके एनडीए के साथ लड़ने के आसार दिख रहे हैं। 2024 में एनडीए से चुनाव लड़ने वाली रालोसपा के प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा आगामी चुनाव में नई पार्टी रालोसपा से चुनावी मैदान में उतरेंगे। उनके भी एनडीए के साथ जाने की अटकलें तेज है। ऐसे में बीजेपी के लिए आगामी चुनाव का समीकरण कमोबेश 2014 वाली बनती हुई दिख रही है। अब सवाल है कि इसमें महागठबंधन के नेता उत्साहित क्यों हैं? दरअसल 2014 में आरजेडी को 20 फीसदी, जेडीयू को पंद्रह दशमलव अस्सी फीसदी, कांग्रेस को आठ दशमलव चालीस फीसदी वोट मिले थे। आगामी चुनाव में हम और वाम दल के भी महागठबंधन में रहकर चुनाव लड़ने की पूरी संभावना है। तो ऐसे में महागठबंधन का वोट प्रतिशत जो है पैंतालीस फीसदी से भी ऊपर जा सकता है, जो पिछली बार चौदह के चुनाव में उनचालीस फीसदी एनडीए का रहा था, इकतीस सीट एनडीए ने जीती थी। अब दूसरी ओर बीजेपी लगातार Nitish Tejashwi की जोड़ी को कमजोर करने के लिए महागठबंधन के वोट बैंक में सेंधमारी की कोशिश भी कर रही है। जेडीयू से निकलकर अलग पार्टी बनाने उपेंद्र कुशवाहा पर नजर है और उसके साथ साथ जो लोग वहां से निकल रहे हैं उनको एक अनुभव, उनको एक मौका भी दिया जा रहा है। अब सवाल है कि Owaisi, मुकेश Sahani की भूमिका भी एक बड़ी फैक्टर के तौर पर देखी जा रही है। Bihar की सियासत में जाति समीकरण सबसे ज़्यादा मायने रखता है, इसलिए खास जाति के वोटर को साधने वाले छोटे दल भी चुनाव में बहुत बड़ी फैक्टर बनकर उभरेंगे। विकासशील इंसान पार्टी के मुखिया मुकेश Sahani और एआईएमआईएम के प्रमुख असदुद्दीन Owaisi के नाम भी इसमें शामिल हैं। 2014 के चुनाव में Sahani बीजेपी के साथ थे, लेकिन अभी उनकी पार्टी अलग है, न बीजेपी में है न महागठबंधन के साथ है। तो ऐसे में मल्लाह वोटर पर उनकी अच्छी पकड़ भी मानी जाती है। उन्होंने आगामी चुनाव को लेकर अपने पत्ते नहीं खोले हैं, लेकिन जल्द ही खोलने वाला भी है। असदुद्दीन Owaisi सीमांचल के क्षेत्र में अच्छा पकड़ रखते हैं, तो ऐसे में कहा जा रहा है कि अगर वो मजबूती से चुनाव लड़ते हैं तो महागठबंधन को नुकसान पहुंचा सकते हैं। देखने वाली बात होगी कि जिस प्रकार से महागठबंधन जिस रणनीति पर काम कर रही है, अगर वाकई में चुनाव तक महागठबंधन जो सात पार्टियों की है वो एकजुट रह गई तो बीजेपी के लिए, एनडीए के लिए 24 का चुनाव मुसीबत भरा हो सकता है। क्योंकि महागठबंधन के दलों का ऐसा मानना है कि हम लोग 14 में साथ थे तो वोट प्रतिशत हम लोग का ज़्यादा था, तो ऐसे में एक बार हम लोग फिर से साथ आए हैं। कई मुद्दे हैं जो वर्तमान केंद्र सरकार के खिलाफ एक मजबूती से चुनाव लड़ने में एक बड़ी भूमिका भी हो सकती है। तो इन तमाम कारण कारण थे जिनके आधार पर हमने आपको बताया कि महागठबंधन 14 में स्ट्राइक रेट बहुत अच्छा था, वोट प्रतिशत अच्छे थे और इसी लिहाज से रणनीति भी बन रही है। Nitish Tejashwi की जोड़ी से एनडीए और भारतीय जनता पार्टी की मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं।